जोड़ना और तोड़ना मतलम हम लोग किसी ओर्गेनेंट की जीन को मोडिपाय कर रहा है चेंज कर रहा है ऐसे ओर्गेनेंट में जिसका जीन अटर्ड किया जाए वाय करदी नम गैस और जनीटिकली मॉडिपायड और जनीटिकली मॉडिपायड catastrophy मिन यह कर रहा हता है कके यहत न है जाला कई लोक है हम लोग कहीं प्लकेग तिक देबाच है जनेटिकली मोडिपायड अर्डडड यह कर देड है। are used by Maniculation, okay ? GMO is useful in many ways. तो genetically modified organisms को बहुत सरे यूज होता है और genetically modified organisms को sourcerine ने दो GMO गोलते हैं, GMO, okay ? और GM plants का बहुत सरे usage है, क्या का use है? तो देखी. बहुत सारे plants ऐसे होते हैं जो abiotic factor से effect होते हैं जैसे यदि जादे oid आ जाए तो जादे oid में plant grow नहीं कर पाएगा crop अच्छे से grow नहीं करेंगे या फिर जादे heat हो जाए तो जादे heat में plant अच्छे से grow नहीं करेंगे तो plant में या फिर प्रॉप्स में ऐसा modification आया जाता है जीन को अटर्ट किया जाता है कि वह heat को भी resist कर सके point को भी resist कर सके draws को भी resist कर सके जादे salt को भी resist कर सके ओके तो genetic modification के जो हम प्रॉप्स को abiotic stress से resistant बना सकते हैं तो genetic modification has made crops abiotic resistant या फिर रस्टेंट तो abiotic stress ठीक है इसके बाद सब्सक्राइब सब्सक्राइब क्या है प्रॉप्सक्राइब क्या है में इसक्राइब क्रॉप्स made crops more tolerance to abiotic stress या बाइब क्रॉप्सक्राइब के अगेश्ट प्लांट्स को more tolerance मना सकते हैं मतलब जादे stress सब्सक्राइब दूसरा क्या है यादी genetic modification होता रहा है तो genetic modification पोब्स réalité प्लांट SAND प्लांट बना सकते हैं प्लांटो प्लांट मिन्स ऐसे प्लांट जो पेस्ट के अगेश्ट रही सीश्ट कर सके जैसे हम लोग पते हैं BT cotton, एक इंसेक्ट होता है, जो cotton plant को destroy कर देता है, तो cotton plant में ऐसे gene develop कर दें, जिसे की इंसेक्ट ही मढ़ जा है, okay, तो paste resistant plant, paste resistant plant भी हम लोग बना सकते हैं, by genetic modification, okay, तो देटी सीच होगा, reduce reliance upon chemical pestle sites लगा, जब हम paste resistant plant भुना लेके, तो हमें pestle sites पे debate नहीं रहना पड़ेगा, okay, तो pestle sites पे debate नहीं होगा, तो मतलब हमारी में स्वाइस हैं, उसका fertility long time pack पर करार लेगा, okay, तो लेकि genetic modification तो ही क्या हो सकता है, genetic modification, post-harvest loss को ही कम करता है, post-harvest loss means harvesting करने के बाद भी crops लोसे हो सकता है, okay, जैसे माल दिजिए मामन, wheat लगा, game लगा है, game लों harvest होने के बाद भी, game लों घर में आया और घर में आने के बाद तक वो genetic modification करते हैं, okay, तो we can reduce the post-harvest loss by genetic modification, okay, इसके बाद भी के plants को grow करने के mineral सही, तो यदि हमको genetic modification कर लेते हैं plants में, तो plants minerals use करने के efficiency का increase हो जाएगा, okay, तो increase the efficiency of usage of minerals by plants, okay, plants का minerals use करने के efficiency को हम लोग बढ़ा रोते हैं by genetic modification, okay, इतना ही नहीं, हम लोग plants का nutritional value को भी बढ़ा सकते हैं, मतलब, plants में generally जैसे rice ही हम लोग grow करने हैं, और rice में, ऐसा rice grow कर सकते हैं, जिसमें की vitamin A की मात्रा जादे हो, vitamin B की मात्रा जादे हो, तो nutritional value उसका बढ़ा सकते हैं, और इसका example है, golden rice, golden rice, जिसमें की vitamin A enriched rice नाया है, मतलब, plants में vitamin A जादे मात्रा में परेक्षाता हैं, तो यह possible जाए genetic modification के द्वारा, तो genetic modification के द्वारा हम लोग nutritional value को भी increase कर सकते हैं, तो यह सारे genetic modification का benefit रहा है, और एक जिसमें की, genetic modification हम तो वेसे कर सकते हैं, biotech के चूप कर सकते हैं, okay, genetic engineering के चूप कर सकते हैं, तो genetic engineering का बहु सारे applications है, तो इस तरह देखे, genetic modification है, application काँ भी हो रहा है, every culture में, और हां सुभी एक हम लोग genetic modification कर रहे हैं, तो इसका applications हो रहा है early culture में, इसके अलावे, इस chapter में हम दो को applications जिसका medicine में लेखना है, transgenic animals में लेखना है, और historical issue में लेखना है, okay, physical issue क्या होगा, physical issue में से genetic modification से समाज में क्या effect पढ़ रहा है, okay, जैसे कभी-कभी किसी organism, अब माने जी किसी human कर ले लिए, human में कोई experiment कर रहे हैं, उसका gene change कर रहे हैं, लेकि उसका bad effect पढ़ गया, तो काणूं क्या हमें है, इसका allow देगा human में, कोई भी चीज़ experiment कर देगा, okay, human में हम experiment नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आज माने जी किसी human का gene cut करके, कोई experiment कर रहे हैं, और वोस experiment में वज़ा से human का deal हो जा रहा है, तो उसके लिए कौन responsible होगा, कोई होगा, नहीं होगा, तो यह सारे जीने किसी दाल issue में हम दो देखेंगे, okay, और medical and non-genitor, इसका भी हम लोग विदिग्रेंज देखेंगे, अगी हम लोग अग्री culture में बायोटेक का application देखें है, अग्री culture में बायोटेक का क्या application है, इसमें हम लोग दो सीजे देखेंगे, production of a paste resistant plant, मतलब बायोटेक का यूज करके, genetic engineering का यूज करके, हम लोग paste resistant plant का production कर सकते हैं, ऐसे plant का production कर सकते हैं, जिसको insect को खाएगा, तो insect मर जाएगा, कोई paste खाएगा, तो paste मर जाएगा, मतलब तो हम लोग pesticide की use को कम कर सकते हैं, ऐके, पैसे देखेंगे लोग बायो टेटर, ऐके, तो इसना एक जांपर देखेंगे दो है, बायो पेस्ट बना करके, और दुसा आदेने इंटर्फेरेंस, आदेने इंटर्फेरेंस लिया पिर आदेने आई, तो फ़रें हम लोग बिर्फेरें बायो पेस्टिसाइट पैसे मनाया जाता है, एक टॉक्सिन होना, BT टॉक्सिन होना, BT टॉक्सिन है, Bacillus thurindenesis बेक्टिरिया के प्रोड्यूस होता है, बेसिनस thurindenesis को सौर्ट में बोरेंगे, BT, बेक्स है, BT, Bacillus thurindenesis, नहीं बेक्टिरिया होता है, BT टॉक्सिन प्रोड्यूस होता है, Bacillus thurindenesis है, Bacillus thurindenesis है, बेक्टिरिया होता है, Bacillus bakteria होता है, Bacteria का आप्रोडों सारी थाइट सपढ़ने होंगे, Bacillus, Bacillus के अलावे, Jog S-hericals है, Bacteria होता है, Focuss, Spiruland, Vibreum, O.K. On the basis of Sacha, Toxime ओने है, Bacillus. Toxime katarin selling, Bacillus thurindesis है, एक Toxin होता है, जिस ओनावन होता है, BT toxin है, O.K. Toxime, BT toxin है, 이 toxin contain करता है, Insect को kill करने वाला, O.K. ये toxin insect को kill कर लेता है, तो इस toxin को, इस gene को हम लोग isolate कर सकते हैं, बैसे लोग इस gene को isolate करके, हम लोग इसको culture करेंगे, और culture करके, plant में produce करेंगे, plant में इसे लिए इंप्रोड्यूच करेंगे, तो plant में ये gene spray होगा, और plant में spray होगा, तो insect यरी आएगा उस plant में, और insect यरी eat करेगा, खाएगा, तो insect उसे मर जाएगा, तो इस तरह से हम लोग insect के अगेंगे, इस threat से बचाओ के लिए, VT toxin gene को plant में spray कर सकते हैं, तो plant यरी हम लोग VT toxin gene को spray करेंगे, तो plant इस ऐसा plant बन जाएगा, which is resistant to pest or an insect, okay, तो plant हमाना bio हो गया, bio-olition related to bio, और pest के resistant हो गया, तो इस तरह को बनेंगे, bio-pesticides, okay, तो यहाँ पी यह रहां परेगा, bio-pesticides का, okay, तो genetic engineering इसुरू, हम तो bio-pesticides बना सकते हैं, we can make bio-pesticides by using the genetic engineering, okay, और इसरी examples बहुँ सारे हैं, जैसे bt-porn है, bt-porn है, rice, tomato, potato, soyapin, okay, इन सभी में, bt-toxin वाला gene डाल करके, इनको, हम लोग insect से बचा सकते हैं, इसमें भी particular gene होता है, अलग-अलग insect के लिए, अलग-अलग bacillus syringenesis का अलग-अलग insect होता है, okay, अलग-अलग insect से, अलग-अलग gene को हम लोग apply करके, particular type of bio-pesticides बना सकते हैं, इसमें चलिए हम लोग देख रहे हैं, bt-coton जो बनाते हैं, bt-coton कैसे बनाते हैं, और उसको क्या function होता है, okay, bacillus syringenesis एक bacteria होता है, इसको salt port में तो bt बनाते हैं, और bacillus syringenesis के अलग-अलग strain होते रहे, bacteria को उसके strain होंगे, okay, bacillus syringenesis एक protein, crystal protein से create करता है, okay, और यह protein, toxic substance करते हैं, okay, और यह toxic substance होता है, insect इसाइए, toxic substance contain करता है, इस toxic substance, bacteria को कुछ निकरेगा, और यह चीज़λαर रखीजिए, यह toxic substance होता है, किस ओरगिवें को किल रसकता है, तु क्योंको इंसेक बनाते हैं, क्सेट इंसेक को किल कर सकता हैं , जैसे, इस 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 बलेने आख़मी को प्रियमा मुष्ञ अधी. लेकिनdoor को बने़ीत होता है उसेरुटा में पैसा ऐसलिए अहाट पैसा में पेशा कमाने के लिए नब अहाट Lac tekrar कlai, पैसा कमाने के लिए जिसलिए उसके एक लिख पामिप करते हैं उके, लाहिन और होपिलो और हो जए सरे इंसेक्ट के करिकरे जाना है यह सरे इंसेक्ट को कीड़ गडंगेगे bacillus chlandinesis प्रोडिक्टिक्रिस्टल से करता है प्रोड्य करता है और इस प्रोडिक्रिस्टल में को दिया जाना है जाजमनें बेशिल नहीं कर देगा नायुक्त देए सोंकेट नहीं करेगा तो किया टॉक्सिन परन्फ होथा यह प्रो-टॉक्सिन के रूप में बैक्टरिया में परठेट उता है है The pro-Toxin Okay, crystal को में परठेट उता है जैसे कि कोई इंसेक्त इसको इत करेगा इंसेक्ट मांने इसको खाया तो इंसेक्ट के खाने के वाक ये इंसेक्ट के गट मे आपर और गट में गट में अलकलाइन पीश हुता है इसके गट का अलकलाइन है युदा इन्सेक्ट की गड्ट में के pro-toxin toxin में चीज़ रता हुआ Okay. pro-toxin is converted to toxin इन्सेक्ट आफू इन्सेक्ट जो फुरा अके लाए है प्रिय्यट है Okay. अके लाएं प्रिय्यट होंगे की वज़से इस इंसेक्ट के गट में polytoxics, toxic में चेह कर रहता ही अब जैसे इन तॉकिक में चेह्ज हुआ तो इह इंसेक्ट के meat gut के थाल्या जेल से बाइख हो करके उसमें पोर्ष काउच कर देका रहा है कुछ भी खाएगा तो इस से क्या वोपाएगा, कुज जियुक्त कैंण लिवा तो इस तरह से polytoxin इनसेट को मारनेा करण करता है तो जब इनसेट को उतम सकता है,kinete toxin, my vaccine, since alright, so scientist क्या सुचा कि उना इस toxin को plant द्रणन कर दिया गया नो या नो्त गे इस चॉक्सेन को इस बीट गेडा गe नखिए तो उस बीट गेडा है, नो एपटीट को इस चीन को धिएक काएगा,ै को अचैक में बाइठाई गवा तो बेट चूक्सेन गेड गवा किर गीम्ने जातना,ट कॉँझ मौण Лेघहरर下去 है तो cry gene is smallpox अब्रोटीन को सेप्रेयग होता है। तो cry gene, cry protein को सेप्रेक अब्टा धा और cry protein, in-set को मार नेथा दा मनलब, in-set की साइड़ होता है। अबर यहां पे दिती है, कि cry gene भी अलग लग गराते होता है अलग अलग इंसेट को तिल करते है दिए जैसे क्रायब हैस्ट आइस्ट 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 आइस कोटन के बॉल को ग्रो नहीं करने लेता है, कोटन के बॉल जो होता है, आप लोग NCIT के डाग्राम देख दिएगा, NCIT में डाग्राम देख गया है, कोटन बॉल बॉल का, तो कोटन बॉल को ही ग्रो नहीं करने लेता है, और कोटन बॉल बॉल को ग्रो नहीं करने लेता है, तो तो इसके लिए एक toxin होता है cryopoist AC, या फिर cryosagand AD, okay, which kind of was the token ball warm और cryopoist AD होता है, corn borer को kill करने के लिए, okay, corn borer insect होता है, जो corn को बढ़ो, मैंनी करने रिप्टा है, तो उसके again engine होता है cryopoist AB gene को easily रखना है, क्या रखने का क्या technique है, cryopoist AB, यह के बड़ भी आता है, चेखना, mind रहना है, to be a small बगा, okay, फिर नेके cryopoist AC, AB आता, AC, है ना, फिर voice खता नहीं गया, तो क्या होगा, cry second AB, है ना, तो इसके से gene का sequence या रखने होता है, और gene का sequence ने, cryopoist AB, पी to have that controls, cornbrotal, and try voice AC, and ridiculous AB controls, kutan ball, वाओ, okay, तो इसके बाच बदुन देखेंगे, RNA-PI, RNA-gender-cell, वादो के ने लाज्में जाएंगे, तो इसके सबाच, मैं बदून देखेंगे, RNA-I, RNA-I to have,